तो हे गाइस, बहुत बहुत स्वागत है tech in Hindi YouTube channel पर। गाइस, अगर आप google में जो सर्च history होता है अगर आप delete करना चाहते हो एंड google में जाके जैसे हम लोग कुछ भी टाइप करने जाते हैं यहाँ पे पूरा history खुल जाता है। जो हम लोग बहुत दिन से सर्च किया या अभी जो सर्च किया सभी यहाँ पे ऑप्शन खुल जाता है। तो बेसिकली यहाँ पे बात करते हैं कि अगर हम लोग इस सर्च history को delete करना चाहते हैं तो कैसे delete करें एंड हम लोग मोबाइल से एंड लैपटॉप से दोनों से कैसे delete करेंगे वो भी मैं बताऊंगा। तो चलिए यहाँ पे वीडियो शुरू करते हैं। मेक श्योर गाइस, अगर आप मेरे चैनल पर नया हो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना ना भूले, वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। तो चलिए इस वीडियो शुरू करते हैं। तो बेसिकली यहाँ पे गाइस बता दूं, जैसे हम लोग सर्च history खोल लेते हैं तो एक जो सिंपल ट्रिक है आपको delete करने का, एक जो है आपको जैसे दिखा दूं, जैसे आप इसको delete करना चाहिए, इसको लॉन्ग प्रेस करके रखना है एंड delete ऑप्शन आ जाता है। आप एक एक करके मैनुअली आप इसको delete कर सकते हो एंड आप जितना भी है सभी को delete कर सकते हो। बट अगर आप चाहते हो कि सभी को एक साथ delete करने के लिए एंड अगर आप चाहते हो आप एक कर सकते हो एंड आपका इमेज चाहे वीडियो चाहे ऑडियो चाहे आप कुछ भी सर्च किए हो सभी delete हो जाएगा। तो उसके लिए आपको क्या ट्रिक बताया कि जैसे मैं पहले बताया कि आप इस तरीके से एक एक करके delete कर सकते हो। अदरवाइज आप सभी को delete करना चाहते हो तो आपको अकाउंट में जाना है, तो google में मैं क्लिक कर दूंगा एंड आपका जो जीमेल अकाउंट है इसके ऊपर क्लिक करना है। देखिए यहाँ पे अकाउंट पे क्लिक करने के बाद आपके पास यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन खुल रहा है। तो यहाँ पे जो नीचे ऑप्शन आ रहा है सर्च history, इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे कि इसके ऊपर क्लिक करोगे डायरेक्ट आपको सर्च history में लेके जाएगा एंड आपका मोबाइल पे या लैपटॉप में जो भी है सेम प्रोसेस लैपटॉप में है, आपको जस्ट google अकाउंट में जाना है। यहाँ पे जो पहला ऑप्शन आ रहा है saving to web and app activity, यानी कि यहाँ पे आपका जो आप सर्च कर रहे हो ऐप के लिए, ऐप में चाहे आपका वेबसाइट में, यहाँ पे सेव हो रहा है, तो आप यहाँ पे ऑफ कर सकते हो। अगर आप ऑफ कर दिया तो नेक्स्ट बार से क्या होगा कि यहाँ पे सर्च history सेव नहीं होगा। तो यहाँ पे history में जाने के बाद देख लेते हैं कि क्या ऑप्शन है कैसे delete करने का। एंड यहाँ पे बता रहा है कि जो ऑप्शन सेट होकर रखा है ऑटो delete, अठारह मंथ से ऊपर जो भी है वो delete हो जाएगा ऑटोमेटिक। आप चाहे तो यहाँ पे सेट कर सकते हो तीन महीना या थर्टी सिक्स मंथ का भी कर सकते हो। तो यहाँ पे ऑटोमेटिक जो डिफॉल्ट है एटीन मंथ्स का है। तो यहाँ पे देखिए don't auto delete activity, ये भी ऑप्शन है, आप सिलेक्ट कर सकते हो। अब गाइस यहाँ पे हम लोगों ने जो सर्च कर लिया उसको कैसे delete करेंगे, क्या करना है, बैक हो जाना है एंड प्रीवियस मेनू में जाना है एंड उसके बाद देखिए नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद एक ऑप्शन मिल रहा है जो delete का, इसके नीचे ही मिलेगा, ये delete वाला ऑप्शन, इसके ऊपर क्लिक कर लेना है। अब गाइस देखिए यहाँ पे delete टुडे का आ रहा है, delete custom range and delete all time and अठारह महीने से ऊपर जो है ऑटो delete को जो भी सिलेक्ट करना चाहते हो आप कर सकते हो। delete ऑल टाइम मैं कर लूंगा, जो भी सर्च ऑप्शन आ रहा था आपको यहाँ पे delete हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे सिलेक्ट ऑल का ऑप्शन आ रहा है, channel, image search, search, video search, जो भी हम लोगों ने सर्च किया सभी google के google में जो जो कनेक्ट है सभी delete हो जाएगा। तो यहाँ पे नेक्स्ट कर लूंगा एंड यहाँ पे बता रहा है कि ये जो है परमानेंटली delete हो जाएगा। आप जो भी सर्च किया एंड प्रीव्यू मोर आप जाके देख सकते हो क्या क्या सर्च में है।
तो उसके बाद नीचे delete ऑप्शन आएगा, जस्ट delete के ऊपर क्लिक कर लेना है अगर आप चाहते हो तो। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप देख पा रहे हो डिलीशन कंप्लीट, यानी कि जो भी सर्च ऑप्शन आ रहा था, history आ रहा था, सभी delete हो गया। तो आप यहाँ पे गॉट it इसके ऊपर क्लिक करना है। तो इस सर्च history delete करने के बाद और एक आपको सेटिंग करना है, यहाँ पे कंट्रोल में जाना है। कंट्रोल में जाने के बाद यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है वेब एंड ऐप एक्टिविटी, ये भी आपको delete करना है जो भी आप यहाँ पे सर्च किए हो। यहाँ पे देखिए एड्स में Google ads, Chrome, Play Store and सभी में आपको यहाँ पे delete कर सकते हो। व्यू ऑल पे जाके देख सकते हो और कहाँ कहाँ जो आप history को clear कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए ये जो ऑप्शन आ रहा है सेविंग एक्टिविटी ऑटोमेटिक सेव हो रहा है। उसके बाद ऑटो delete जो है एटीन मंथ से ऊपर जो भी हो रहा है वो delete हो जाएगा। एंड नीचे एक ऑप्शन मिल रहा है delete अगेन, इसके ऊपर क्लिक करना है। एंड यहाँ पर अगर आप चाहते हो कि last year, last hour, last day and all time and custom range आप सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे मैं ऑल टाइम करूंगा तो यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है कहाँ कहाँ से आप जो history delete करना चाहते हो। जैसे मैं सिलेक्ट ऑल कर दूंगा, आप चाहते हो एक एक को सिलेक्ट कर सकते हो। ये जो है बिल्कुल एक एक क्लिक में आप कर सकते हो। तो अगर आप चाहते हो कि सभी को सिलेक्ट करने के लिए सिलेक्ट कर देना है एंड नेक्स्ट नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो आपको यहाँ पे अभी बता रहा है कि क्या क्या आपका कार्ड में है, यानी google में जब सर्च करते हो क्या क्या यहाँ पे शो होता है सभी आपको दिखाई देगा। अगर आप इसको रखना चाहते हो रख सकते हो, अदरवाइज प्रीव्यू मोड पे जाके और भी देख सकते हो क्या क्या आपने सर्च किया, क्या क्या history है, क्या क्या आप यूट्यूब में, फेसबुक में, सॉरी क्या क्या आपने यूट्यूब में, google में देखते हो, सभी यहाँ पे delete होगा। एंड ये जो है परमानेंटली delete हो जाएगा। तो येस यहाँ पे delete कर दूंगा। delete करने के बाद डिलीशन कंप्लीट दिखाएगा। अभी जो है बिल्कुल आपका फोन गॉट it, इस पर क्लिक करना है। एंड अभी से जो है आपका फोन में जितना भी history है सभी clear हो गया। एंड जैसे आप google ओपन करके सर्च बार में जाओगे यहाँ पे कुछ भी दिखाई नहीं देगा। देखिए यहाँ पे जो शो हो रहा है ना, ये मैंने सर्च नहीं किया, यहाँ पे जो ट्रेंडिंग पे चल रहा है वही दिखाई दे रहा है। ये देखिए यहाँ पे जितना भी ट्रेंडिंग पे है सभी दिखाई दे रहा है, बट ये जो दिखाई दे रहा है ये मैंने सर्च नहीं किया, ऑटोमेटिक google का सजेशन आ रहा है, सजेस्ट होके आ रहा है, तो मैंने यहाँ पे सर्च नहीं किया। एंड आपने जो सर्च किया ट्रस्ट मी दोस्तों, आप देखोगे आपका बिल्कुल history में नहीं आएगा। तो I hope guys आपको वीडियो पसंद आया। एंड अगर वीडियो पसंद आए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना ना भूले, वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। मिलते हैं अगले वीडियो में, आज के लिए इतना ही, नमस्कार।